नमस्कार दोस्तों, Vijay Academy में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और हम बात कर रहे थे, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने बात करी थी इनकम एंड एक्सपेंडिचर या आय व्यय खाता, जो गैर व्यापारिक ला, लाभकारी संस्थाएं होती हैं उसके टॉपिक पर हम बात कर रहे थे। उसके mcq हमने एक से लेकर बीस तक डिस्कस कर लिए थे और आगे के mcq हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो चलिए इक्कीस नंबर से वीडियो को चालू करते हैं, क्वेश्चन नंबर से। तो चलिए आ जाइए फटाफट से, आप सभी तैयार होंगे। चलिए ये आ गया हमारे सामने इक्कीस नंबर का क्वेश्चन। एक मिनट बस रुक जाइए। चलिए तो इक्कीस नंबर का क्वेश्चन आ गया। बीस नंबर तक के क्वेश्चन हमने जो है पिछले वीडियो में सॉल्व कर लिए थे। तो अगर जो पहली बार इस वीडियो को देख रहा है तो मैं उनसे यही कहूँगा कि पहले आप उस वीडियो को देखिए या इस वीडियो को देखने के बाद इसके पहले वाला वीडियो ज़रूर से देखिएगा। तो चलिए फटाफट से बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर। मूल्यह्रास दिखाया जाता है। अब देखिए क्या बोल रहा है, मूल्यह्रास दिखाया जाता है। एक मिनट रुकिएगा, मैं थोड़ा सा इसे बारीक कर लूँ। चलिए, मूल्यह्रास दिखाया जाता है प्राप्ति भुगतान खाते के डेबिट पक्ष में, प्राप्ति भुगतान खाते के क्रेडिट पक्ष में, आय व्यय खाते के डेबिट में, आय व्यय खाते के क्रेडिट में। तो देखिए क्या बोल रहा है, मूल्यह्रास दिखाया जाता है। तो देखिए मूल्यह्रास, सबसे पहला मूल्यह्रास दिखाने का आपको क्वेश्चन का आंसर आराम से मिल जाएगा कि मूल्यह्रास दिखाया कहाँ जाता है। तो देखिए मूल्यह्रास कहाँ दिखाया जाता है, तो आय व्यय खाते के डेबिट पक्ष में। आप देखिए इसे ऐसे सोचिएगा, आप ऐसे मत सोचिएगा कि मूल्यह्रास दिया है तो क्या होगा, इसे ऐसे सोचिएगा। देखिए रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट अगर हम बनाते हैं, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट बनाते हैं तो रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट या प्राप्ति भुगतान खाते में तो हम क्या लिखते हैं, प्राप्तियां, ठीक है, प्राप्तियां लेते हैं और क्या लेते हैं, भुगतान। ये दो चीजें ली जाती हैं। क्या चीजें ली जाती हैं, एक तो प्राप्तियां ली जाती हैं, एक भुगतान लिया जाता है। तो क्या मूल्यह्रास या डेप्रीसिएशन जिसे हम कहते हैं, इससे हमें कोई प्राप्ति या हमको किसी को भुगतान करना पड़ता है? तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं होता है इसमें, ये बात तो क्लियर है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि प्राप्ति भुगतान, इससे ना तो हमें कुछ प्राप्त हो रहा है और ना ही हमें किसी को भुगतान करना पड़ता है, डेप्रिसिएशन लगाते हैं। तो इसका मतलब एक और दो तो ये गलत ही हो गए। दूसरा क्या है, दूसरा ये है कि आय व्यय खाते में आएगा। तो अब हमारा ऑप्शन किन में से आएगा, सी और डी में से आएगा। तो अब देखिए इसको एक और तरीके से आप देख सकते हैं कि देखिए जो आय व्यय खाता होता है ना, आय और व्यय खाता जो होता है या इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट होता है, इसका नेचर कैसा होता है, इसकी प्रकृति जिसे कहते हैं, तो इसकी देखिए प्रकृति वो होती है, वो कैसी होती है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट या लाभ हानि खाते के समान होती है। तो लाभ हानि खाते के कैसी प्रकृति होती है कि इसके डेबिट में, डेबिट में क्या आते हैं, डेबिट में सारे व्यय आते हैं और क्रेडिट में सारी क्या आती हैं, क्रेडिट में सारी आय आती है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो देखिए आय व्यय जो मूल्यह्रास है वो क्या है, मूल्यह्रास एक व्यय है, तो इसलिए क्या हो जाएगा कि आय व्यय खाते के डेबिट पक्ष में आएगा। मुझे उम्मीद होगी कि ये टॉप ये समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस पर। स्पोर्ट्स क्लब ने चंदा प्राप्त किया, कितना प्राप्त किया? तीस हजार रुपये, जिसमें से पिछले वर्ष के चंदे की राशि है दो हजार रुपये तथा आगामी वर्ष के चंदे की राशि है पाँच हजार रुपये। तो प्राप्ति भुगतान खाते में दिखाई जाने वाली राशि क्या होगी? तेईस हजार होगी, तीस हजार होगी, अट्ठाईस हजार होगी या पच्चीस हजार होगी। क्या बोल रहा है कि स्पोर्ट्स क्लब को चंदा प्राप्त हुआ तीस हजार रुपये, उसमें से पिछले वर्ष का है दो हजार रुपये और अगले वर्ष का है पाँच हजार रुपये। तो प्राप्ति भुगतान खाते में दिखाई जाने वाली रकम क्या होगी? तो देखिए प्राप्ति भुगतान खाते में दिखाई जाने वाली रकम क्या होगी, आपने आंसर निकाल लिया होगा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? तीस हजार रुपये। कैसे तीस हजार रुपये आएगा मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए जो प्राप्ति भुगतान खाता होता है, एक मिनट, जो प्राप्ति भुगतान खाता होता है उसमें क्या आती है? प्राप्ति और भुगतान आती है, चाहे वो किसी भी वर्ष का हो, क्या हो, चाहे वह किसी भी किसी भी वर्ष का हो, ठीक है। ये नहीं देखते हम कि किस वर्ष से मिला है, ये नहीं देखना है कि करंट से मिला है या प्रीवियस से, केवल हमको क्या देखना है कि प्राप्ति या भुगतान हुआ है क्या। तो हाँ भैया प्राप्तियां हुई है, कितनी हुई है? तीस हजार की प्राप्तियां हुई है। इसमें से दो हजार की प्राप्तियां क्या हुई है? दो हजार की प्राप्तियां तो पिछले वर्ष की हैं और पाँच हजार आगामी वर्ष की है। तो इसका मतलब क्या हुआ, तेईस हजार जो है करंट वर्ष की है। तो हम क्या करेंगे, हम क्या बना रहे हैं प्राप्ति भुगतान खाता, इसलिए हम कितनी अमाउंट ले लेंगे, पूरी की पूरी तीस हजार ही लेंगे। कितनी लेंगे? पूरी की पूरी तीस हजार लेंगे। अगर, अगर ये बोलता आय व्यय खाते में कितनी आय आएगी तो हमारा आंसर क्या होता, तब हमारा आंसर होता तेईस हजार रुपये। क्योंकि आय व्यय खाते में क्या लेते हैं, आय व्यय खाते के नेचर भी कैसा होता है मैंने आपको बताया ही था, वो लाभ हानि खाते जैसा होता है। तो इसलिए यहाँ पर कितने आते हैं, ये आते इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में आता, तो इतनी आय आती, कितनी आय आती, तेईस हजार रुपये। चलिए तो बात करते हैं अगले वीडियो पर, ठीक है। और अगर आपको ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करनी है हमारी, तो आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते। कौन सी मद प्राप्ति भुगतान खाते में नहीं दिखाई जाती? अब ध्यान रखने वाली बात क्या हो रहा है, कौन सी मद नहीं दिखाई जाती? गत वर्ष का वेतन नहीं दिखाया जाता, पेशगी वेतन, चालू वर्ष का वेतन या बकाया वेतन। ध्यान रखिएगा क्या बोल रहा है, प्राप्ति भुगतान खाते में कौन सी मद नहीं दिखाई जाएगी। तो कौन सी मद नहीं दिखाई जाएगी, तो उसका आंसर हो जाएगा बकाया वेतन। क्योंकि बकाया वेतन क्या होता है, बकाया वेतन से हमें ये क्या आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, तो एक्सपेंसेस या आय नहीं आती है, केवल क्या आती है, प्राप्तियां और भुगतान आते हैं। और ये सब क्या हुए हैं, तीनों बाकी प्राप्ति और भुगतान है, इसलिए ये आ जाएंगे। और क्या नहीं आएगा, तो डी नंबर का नहीं आएगा, तो हमारा आंसर सही डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बात करेंगे चौबीस पर, एक क्लब के दैनिक व्यवहारों का लेखा होगा। क्या बोल रहा है, एक क्लब के दैनिक व्यवहारों का लेखा होगा प्राप्ति भुगतान खाते में, रोकड़ बही में, आय व्यय खाते में, अन्य खाता बही में। क्या बोल रहा है, एक क्लब के दैनिक व्यवहारों का लेखा होगा, तो वो कहाँ पर होगा, तो एक क्लब के दैनिक व्यवहारों का लेखा होगा रोकड़ बही में। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर पच्चीस पर, प्राप्ति भुगतान खाते का डेबिट शेष प्रकट करता है। वर्ष में हुई हानि, कुल नगद भुगतानों का आय पर आधिक्य, आय का भुगतानों पर आधिक्य, नगद शेष व बैंक शेष। क्या बोल रहा है? प्राप्ति भुगतान खाते का डेबिट शेष। क्या बोल रहा है? कौन सा शेष? डेबिट शेष प्रकट करता है। तो क्या प्रकट करता है डेबिट शेष की नगद शेष या हमारे पास क्या है? बैंक शेष है। चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 26 पर फटाफट से। फर्नीचर, क्या बोल रहा है? फर्नीचर की बिक्री प्रकट की जाएगी। अगर हमने क्या बेचा है, फर्नीचर बेचा है तो उसकी बिक्री बिक्री कहाँ पर प्रकट की जाएगी? प्राप्ति भुगतान खाते के डेबिट में, आय व्यय खाते के क्रेडिट में, संपत्ति खाते के डेबिट में, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो फर्नीचर की बिक्री करी हमने, तो फर्नीचर की बिक्री कहाँ पर आ जाती है? तो देखिए जब हम फर्नीचर की बिक्री करते हैं तो उसको हम कहाँ लेते हैं? प्राप्ति भुगतान खाते के डेबिट में, क्योंकि हमें क्या हो रही है, इससे हमें कैश मिल रही है। चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 27 पर फटाफट से। आय व्यय खाते की प्रकृति है, व्यक्तिगत खाता है, वस्तुगत खाता है, नाम मात्र का खाता है, संस्थागत खाता है। तो आय व्यय खाते की प्रकृति कैसी है ये आपको बताना है। तो देखिए आय व्यय खाते की प्रकृति किस प्रकार की होती है, तो इसकी प्रकृति एक नाम मात्र क्या खाते की प्रकृति होती है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पर। प्राप्ति भुगतान खाते का शेष दिखाया जाता है आय व्यय खाते के क्रेडिट पक्ष में, आय व्यय खाते के डेबिट पक्ष में, आधा आधा राशि दोनों पक्षों में दिखाई जाती है। मतलब 50% राशि जो है कहाँ पर दिखाई जाती है, डेबिट में, और 50% राशि जो है क्रेडिट में दिखाई जाती है। ऐसा है क्या? या लास्ट वाला है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो क्या हो रहा है, प्राप्ति भुगतान खाते का शेष दिखाया जाता है। तो प्राप्ति भुगतान खाते का शेष कहाँ पर दिखाया जाएगा ये आपको बताना है। तो देखिए जो आंसर दिए गए हैं उसमें से तो आंसर क्या आ जाएगा कि उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो शेष होता है वो कहाँ पर आता है, तो इसका शेष दिखाया जाता है, जो बैलेंस बचता है, जिसे हम कहेंगे शेष या बैलेंस जो बचता है, क्या बचता है, बैलेंस या शेष हम कह दें। तो इसे हम कहाँ दिखाते हैं, तो इसे हम दिखाते हैं बैलेंस शीट में। कहाँ दिखाते हैं, बैलेंस शीट में, ये ध्यान रखिएगा, है ना, या वित्तीय विवरण जिसे कहते हैं उसमें दिखाया जाता है। कहाँ दिखाया जाता है, बैलेंस शीट में या वित्तीय विवरण में दिखाया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा कि उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर बात करते हैं 28 पर। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 पर बात करते हैं। प्राप्ति भुगतान खाते का शेष दिखाया जाता है आय व्यय खाते के क्रेडिट पक्ष में, आय व्यय खाते के डेबिट पक्ष में, आधा आधा राशि। और ये क्वेश्चन नंबर 28 हमने ऊपर पढ़ ही लिया है और मैंने आपको समझा भी दिया है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पर। प्राप्ति व भुगतान खाते का डेबिट, डेबिट में आयों को दिखाया जाता है, जबकि आय व्यय खाते में डेबिट में दिखाया जाता है। देखिए एक क्वेश्चन का आंसर तो आपको यहीं पर ही पता होना चाहिए। कई बार यही क्वेश्चन पूछ लेंगे कि प्राप्ति भुगतान खाते के डेबिट में किसको दिखाया जाता है, तो वो किसको दिखाया जाता है, तो वो दिखाया जाता है आय को।
किसको दिखाया जाता है? आय को, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। वो तो जबकि आय व्यय खाते के डेबिट में किसको दिखाते हैं ये आपको बताना है। प्राप्तियों को दिखाया जाता है, समस्त व्ययों को दिखाया जाता है, केवल आयगत व्ययों को दिखाया जाता है, केवल पूंजीगत व्ययों को दिखाया जाता है, दिखाए जाते हैं। तो आपको ये बताना है कि कौन सा जो है इसमें ऑप्शन सही है। चलिए, तो आपने पढ़ लिया होगा क्वेश्चन कि क्या भी दिखाएंगे डेबिट पक्ष में। तो देखिए मैंने आपको बताया था इसका नेचर कैसा होता है, इसका nature profit and loss account जैसा होता है। डेबिट में क्या आते हैं, सारे व्यय आते हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, केवल आयगत व्ययों को दिखाया जाता है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बात करते हैं तीस पर। पूंजीगत मदों क्या बोल रहा है, पूंजीगत पूंजीगत मदें आय व्यय खाते में दिखाई जाती हैं, आय पक्ष में दिखाई जाती हैं, व्यय पक्ष में दिखाई जाती है, समायोजन की भांति दिखाई जाती है, दिखाई ही नहीं जाती हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है, पूंजीगत मदों को आय व्यय खाते में दिखाया जाती है, दिखाई जाती हैं क्या, ये बोल रहा है क्वेश्चन, क्या सही में दिखाई जाती हैं? तो देखिए पूंजीगत व्ययों को हम क्या करते हैं, आय व्यय खाते में नहीं दिखाते हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा कि ये नहीं दिखाई जाती हैं। क्यों? क्योंकि इसका नेचर कैसा होता है, मैंने आपको फिर बताया था, एक मिनट रुकिए। इसका नेचर कैसा होता है, तो इसका नेचर होता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का। और इसमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कैसी प्रकृतियां होती है, आयगत, कैसी दिखाई जाती हैं, आयगत नेचर की या रिवेन्यू नेचर की सारी आइटम्स दिखाई जाती हैं। इसलिए पूंजीगत व्ययों को हम क्या करेंगे, इसमें नहीं दिखाएंगे। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। चलिए क्वेश्चन नंबर बात करते हैं इकतीस पर फटाफट से। और देखिए ध्यान रखिए ऑनलाइन क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा बाकी चीजें। आय व्यय खाते का आधिक्य प्रकट करता है, क्या करता है, क्रेडिट पक्ष डेबिट पक्ष के योग से अधिक है, डेबिट पक्ष का योग क्रेडिट पक्ष के योग से अधिक है। प्राप्ति भुगतान खाता प्राप्तियों को बताता है, प्राप्ति भुगतान खाता प्राप्तियों को बताता हो और उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि आय व्यय खाते का आधिक्य प्रकट करता है जब क्या करता है, कब प्रकट करता है, यह आपको बताना है। तो देखिए कब प्रकट करता है, जब क्रेडिट पक्ष डेबिट पक्ष के योग से अधिक होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर बात करेंगे बत्तीस पर फटाफट से। देनदारों पर बट्टा आयोजन को प्राप्ति भुगतान खाते में दिखाया जाता है। ध्यान रखिएगा क्या बोल रहा है, देनदारों पर बट्टा आयोजन, क्या बोल रहा है, आयोजन मतलब प्रोविजन करा है, प्रोविजन को, प्रोविजन की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है यहाँ पर, प्रोविजन की बात की जा रही है, ध्यान रखिएगा। तो क्या प्रोविजन आएगा प्राप्ति भुगतान खाते में, डेबिट पक्ष में, क्रेडिट पक्ष में, डेबिट पक्ष में प्राप्ति में से घटाकर दिखाया नहीं जाता है। तो आपको बताना है कि जो प्रोविजन है क्या प्राप्ति भुगतान खाते में दिखाया जाएगा। मैंने आपको अच्छे से समझाया है तो आपको पता होना चाहिए क्या होगा इसका आंसर। तो देखिए दिखाया ही नहीं जाता है। क्यों नहीं दिखाया जाता है? क्योंकि प्राप्ति भुगतान खाते में हम क्या करते हैं, केवल जो हमें प्राप्तियां होती हैं वो और जो भुगतान किया है हमने वो दिखाते हैं। तो क्या अभी प्रोविज़न अगर हमने किसी चीज़ का बना लिया है कि ये हमें लगता है कि देनदारों का पैसा डूब जाएगा, तो ये प्रोविज़न बना देने से क्या हमें कुछ प्राप्त हो गया या हमने किसी को भुगतान कर दिया? तो ये दोनों ही केस नहीं होते हैं, इसलिए इसे हम क्या करेंगे, प्राप्ति भुगतान खाते में नहीं दिखाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस पर। क्लब हेतु फर्नीचर खरीदा, आय व्यय खाते में प्रविष्टि होगी, डेबिट पक्ष में होगी, क्रेडिट पक्ष में होगी, व्यय में जोड़ा जाएगा, दिखाया नहीं जाता है। देखिए क्या बोल रहा है, क्लब हेतु फर्नीचर खरीदा, आय व्यय खाते में प्रविष्टि होगी, ये आपको बताना है। देखिए क्वेश्चन सरल है और आईएमपी भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या फर्नीचर खरीदा, तो फर्नीचर क्या आयगत नेचर का होता है? फर्नीचर खरीदना ये बताइए, ये तो कैसा होता है, पूंजीगत प्रकृति का व्यय होता है। किसी प्रकृति का होता है? पूंजीगत प्रकृति का नेचर का एक्सपेंडिचर होता है। तो क्या ये आएगा? तो ये नहीं आएगा, क्योंकि इसमें कैसे नेचर के एक्सपेंसेस आते हैं, आयगत नेचर के एक्सपेंसेस आते हैं, तो इसलिए ये नहीं आएगा। तो फिर ये क्या होगा, इसका हमें क्या मिलेगा, डेप्रीशिएशन, और ये डेप्रीशिएशन जो है उसको हम इसमें व्यय के रूप में बताते हैं। तो अभी तो ये क्या बोल रहा है कि जो हमने फर्नीचर खरीदा है, पूंजीगत नेचर का एक्सपेंसेस, ये दिखाएंगे क्या? तो इसका आंसर आ जाएगा दिखाया नहीं जाता है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर फटाफट से। गैर व्यापारिक संस्थाओं के अंतिम खातों में समायोजन प्रभावी होते हैं। प्राप्ति भुगतान खाते में, आय व्यय खाते में, आय व्यय खाते एवं चिट्ठे में, उपर्युक्त सभी में। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, गैर व्यापारिक संस्थाओं के अंतिम खातों में समायोजन प्रभावी होते हैं। जो एडजस्टमेंट होते हैं या समायोजन होते हैं वो कहाँ पर प्रभावी होते हैं। तो देखिए एक तो हम आय व्यय खाते में करते हैं और कहाँ करते हैं, चिट्ठे में समायोजन किए जाते हैं। चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर पैंतीस पर। चलिए फटाफट से आ जाइए क्वेश्चन नंबर पैंतीस पर। आय व्यय खाते के शेष के साथ व्यवहार किया जाता है। आय व्यय खाते के जो शेष होता है, जो बैलेंस होता है, उसके साथ हम क्या व्यवहार करते हैं, ये इसकी बात कर रहा है। जो बैलेंस होता है उसके बारे में बोल रहा है कि उस बैलेंस का क्या किया जाता है। तो देखिए चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में दिखाते हैं, दिखाते हैं, चिट्ठे के दायित्व पक्ष में दिखाते हैं, चिट्ठे के दायित्व पक्ष में पूंजी कोष में समायोजित करते हैं या संपत्तियों में समायोजन करते हैं। आपको ये बताना है, क्वेश्चन आईएमपी है, आईएमपी भी नोट कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को। आय व्यय खाते के शेष के साथ व्यवहार किया जाता है, जो आय व्यय खाते का शेष होता है उसके साथ क्या व्यवहार किया जाता है। तो देखिए उसके साथ हम क्या व्यवहार करते हैं कि चिट्ठे के जो संपत्ति पक्ष होता है, चिट्ठे का जो दायित्व पक्ष होता है सॉरी, उसके पूंजी जो कोष होते हैं उनमें से हम क्या करते हैं, समायोजन करते हैं। कैसा समायोजन करते हैं, देखिए ऐसा समायोजन करते हैं कि मान लीजिए आपका ये बैलेंस शीट बन गई, एक मिनट रुकिएगा, ये आपकी बैलेंस शीट बन गई।
टी फॉर्मेट वाली, ठीक है। तो ये बैलेंस शीट में क्या होती है, इधर लाइबिलिटीज आ जाती है और इधर क्या आ जाती है, असेट्स आ जाती हैं। तो लाइबिलिटीज में क्या होता है, कैपिटल जब हम लिखते हैं तो जो कैपिटल का वैल्यू होगी ये कैपिटल आ जाएगी। तो अगर हमें क्या होता है, इससे आय होती है, क्या होता है, आय होती है, तो हम क्या करते हैं, आय का एक्सपेंस एक्सप्रेस बैलेंस जो रहता है उसमें जोड़ देंगे और हमारी कैपिटल क्या हो जाएगी, उतने से बढ़ जाएगी। और अगर यहाँ पर ज़्यादा लॉस हो जाता है तो हमारी कैपिटल क्या हो जाएगी, उससे कम हो जाएगी। तो इसका एडजस्टमेंट काय में करते हैं, इस कैपिटल से किया जाता है, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस पर। वर्ष में स्टेशनरी हेतु भुगतान किया गया कितना, पंद्रह सौ रुपये, और वर्ष के अंत में स्टेशनरी का शेष रहा डेढ़ सौ रुपये। तो आय व्यय खाते में प्रविष्टि की राशि होगी। आपको ये बताना है कि जो आय व्यय खाता है उसमें प्रविष्टि की राशि क्या होगी, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए आपको सोच लिया होगा कि आय व्यय खाते में प्रविष्टि की राशि क्या होगी, ये आपको बता देना है फटाफट से। तो चलिए बताइएगा आप फटाफट से। तो देखिए क्या बोल रहे हैं, देखिए स्टेशनरी हमने कितनी क्रय करी, जो स्टेशनरी हमने क्रय या परचेज करी वो कितने की करी है, तो वो करी है पंद्रह सौ रुपये की। इसमें से क्या हो गया, इसमें से जो बैलेंस बच गया स्टॉक लास्ट में वर्ष के अंत में अंतिम स्टॉक जो बच गया, अंतिम स्टॉक जिसे कहते हैं क्लोजिंग बैलेंस या अंतिम स्टॉक, तो अंतिम स्टॉक कितना बच गया, अंतिम स्टॉक जो बच गया वो बच गया कितना, वो बच गया डेढ़ सौ रुपये, ठीक है। हमने टोटल कितनी खरीदी थी, पंद्रह सौ रुपये की, उसमें से डेढ़ सौ रुपये की अभी भी स्टेशनरी बची हुई है। तो इसका मतलब साल भर में हमने कितनी यूज़ कर ली, तेरह सौ पचास रुपये की। वर्ष के शुरू में हमने खरीदी थी, वो खरीदी थी पंद्रह सौ रुपये की, उसमें से बच गई कितनी, अभी हमने जिसका उपयोग नहीं करा तो वो डेढ़ सौ रुपये की। तो हमने कितने का उपयोग कर लिया साल भर में, डेढ़ सौ रुपये का। तो ये डेढ़ ये तेरह सौ पचास रुपये का। तो ये क्या हो गया, ये हमारा व्यय तरीके का हो गया, मतलब हमने इतना स्टेशनरी के उपयोग कर लिया, तो ये एक तरह का व्यय हो गया। तो व्यय क्या हो जाएगा, आय व्यय खाते में आ जाएगा। तो हमने इतना उपयोग कर लिया तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा कि तेरह सौ पचास रुपये, मतलब तेरह सौ पचास रुपये की स्टेशनरी हमने साल भर में कंज्यूम कर ली। चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर छत्तीस पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस सैंतीस पर बात करेंगे। अब छत्तीसवां क्वेश्चन पढ़ लिया था हमने। चलिए इकतीस दिसंबर दो हज़ार बारह को स्टेशनरी का शेष कितना था, तो वो था सौ रुपये। वर्ष में क्रय की क्रय की गई कितनी, सोलह सौ रुपये की। और इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेरह को कितना बचा है शेष स्टेशनरी का, बारह सौ रुपये। तो आय व्यय खाते में प्रकट की जाने वाली राशि क्या होगी, सत्रह सौ रुपये होगी, चौदह सौ अस्सी होगी, पंद्रह सौ अस्सी होगी या अट्ठारह सौ बीस रुपये होगी। तो ये आपको बताना है कितनी होगी। तो देखिए ओपनिंग बैलेंस कितना था, तो ओपनिंग बैलेंस जो था वो था सौ रुपये, ठीक है। हमने परचेज कर ली, परचेज कितनी कर ली हमने, तो देखिए परचेज करी है वो हमने करी है सोलह सौ रुपये की, ठीक है। तो ये टोटल बैलेंस हो गया हमारे पास कितना, इतना सत्रह सौ रुपये का, ठीक है। अब इसमें से हमने कितनी बच गई लास्ट में, क्लोजिंग स्टॉक कितना बच गया, जो स्टॉक बच गया या अंतिम स्टॉक कितना बच गया, वो बच गया एक सौ बीस रुपये। ये रहा एक सौ बीस रुपये, देख लो ये है एक सौ बीस रुपये, मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ, ये देखो एक सौ बीस रुपये बच गया। तो एक सौ बीस रुपये का हमने उपयोग क्या करा, नहीं कर पाए। तो हमने साल भर में कितने का उपयोग कर लिया ये हमको बता देना है। तो हमने कितने का उपयोग कर लिया, तो वो कर लिया पंद्रह सौ अस्सी का उपयोग। कितने का उपयोग कर लिया, पंद्रह सौ अस्सी का। तो ये क्या हो गया, हमारा उपयोग कर लिया हमने, मतलब क्या कर लिया इसका, ये एक तरह का व्यय कर दिया साल भर का। तो ये व्यय क्या हो जाएगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर में आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, पंद्रह सौ अस्सी, मतलब आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा आंसर, सी। चलिए ये समझ में आ गया होगा आपको। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर अड़तीस पर फटाफट से। दिया गया है, क्या दिया गया है, एक जनवरी दो हज़ार चौदह को स्टेशनरी का शेष पाँच सौ रुपये था, ठीक है, ओपनिंग बैलेंस। वर्ष में क्रय कितना करा, चौंतीस सौ पचास रुपये का क्रय करा। एक जनवरी को स्टेशनरी के अदत्त लेनदार थे एक सौ बीस रुपये और इकतीस दिसंबर को शेष था तीन सौ रुपये। तो आय व्यय खाते में प्रकट की जाने वाली राशि कितनी होगी, ये आपको बताना है, ठीक है, कि आय व्यय खाते में जो राशि आएगी वो कितनी आएगी। चलिए फटाफट से आपको जो है इसको करना है, चलिए फटाफट से करिएगा। चलिए आ जाइए, देखिए तो अब हमें क्या देखना है, आय व्यय खाता। आय व्यय खाते का मतलब क्या होता है कि साल भर, साल भर, साल भर में हमने, साल भर में हमने कितना उपयोग किया, साल भर में हमने कितना उपयोग किया, ठीक है, तो वही हमारा व्यय बन जाएगा और उसी से हमें, हम आय व्यय खाते में एक्सपेंसेस के रूप में बता देंगे। तो देखिए ओपनिंग बैलेंस कितना था स्टेशनरी का, पाँच सौ रुपये का। रुकिए एक मिनट, मैं अच्छे से लिख देता हूँ बैलेंस लिखते हुए। चलिए एक मिनट रुकिएगा। चलिए तो ये ओपनिंग बैलेंस कितना था हमारा, ओपनिंग स्टॉक, तो वो था, एक मिनट रुकिएगा, पाँच सौ रुपये, ठीक है। तो ये पाँच सौ रुपये आ गया। हमने परचेस करा, मतलब क्रय करा, क्रय कितना किया था, तो क्रय किया था वर्ष में चौंतीस सौ रुपये का, ये चौंतीस सौ पचास रुपये का, सॉरी चौंतीस सौ पचास रुपये का क्रय कर लिया था। तो बस हमने चौंतीस सौ पचास रुपये यहाँ लिख लिया, चौंतीस सौ पचास रुपये का क्रय करा, प्लस नहीं होगा माइनस होगा क्योंकि हमने इतना क्रय कर लिया था और उसमें से बाद में बैलेंस कितना बच गया, मतलब वो क्लोजिंग स्टॉक, तो क्लोजिंग स्टॉक कितना बच गया हमारा, या अंतिम स्टॉक वो बच गया एक सौ बीस रुपये, ये लिखा है एक सौ बीस रुपये, तो हमने इसको ले लिया एक सौ बीस रुपये, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ गया, उपयोग, कितना आ गया उपयोग, ठीक है, कितना आ गया उपयोग। तो देखिए चौंतीस सौ प्लस पाँच सौ तो कितना आ जाएगा, पाँच सौ जोड़ देंगे हम पहले इसमें, तो कितना आ जाएगा ये पचास और चार ये आ गया, एक मिनट रुकिए, नौ आ जाएगा ये, नौ और ये तीन, तो उनचालीस सौ पचास रुपये आ गया। माइनस कर देंगे एक सौ बीस रुपये को हम इसमें से, तो कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा अड़तीस सौ तीस रुपये, ठीक है, अड़तीस सौ तीस रुपये ये आ जाएगा। अभी क्या करेंगे, अब ये बोल रहा है कि जनवरी को कितना बच गया था इसमें से देने को, जनवरी को देने को भी कितना बच गया था लेनदारों को, ये देने को बच गया था, मतलब ये पिछले साल से रिलेटेड है, तो क्या इस साल से रिलेटेड है क्या ये, नहीं। तो इस अड़तीस सौ में से हम क्या करेंगे, इस अड़तीस सौ में से हम इसे भी घटा देंगे, किसे भी घटा देंगे, इसको भी घटा देंगे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तीन सौ ये जो है ये इसको भी हम घटा देंगे, ठीक है। तो जैसे हम इसे घटा देंगे तो हमारा आंसर जो है वो आ जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ऐसे करेंगे। तो प्रारंभिक लेनदार कितने थे, तो प्रारंभिक लेनदार जो हैं वो हैं एक सौ बीस रुपए और तीन सौ रुपए, तो ये भी हम इसमें से घटा देंगे, तो बस हमारा आंसर आ जाएगा ये, ठीक है। ये अदत्त लेनदार इनको भी घटा देंगे और अंतिम से इसको तो हम घटाते ही हैं। क्लोजिंग स्टॉक ये रहा तीन सौ रुपये, मैंने एक सौ बीस रुपये लिखा था, तीन सौ रुपये ये रहा, ये तीन सौ रुपये इसको घटा देंगे और ये लेनदारों का ये क्रेडिट शेष था तो इसको भी घटा देंगे। तो यहाँ पे तो पहले क्या लिखेंगे हम, तीन सौ रुपये, सॉरी, ठीक है, यहाँ तीन सौ रुपये, क्योंकि हमारा तीन सौ रुपये क्लोजिंग स्टॉक था तो तीन सौ रुपये हम क्लोजिंग स्टॉक यहाँ पर ले लेंगे, ये तीन सौ रुपये, ठीक है। तो ये क्या आ गया हमारा आंसर, तीन सौ रुपये से घटाने के बाद जो हमारा आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, उनचालीस सौ पचास में से तीन सौ रुपये घटा दीजिए आराम से, तो क्या आ गया छत्तीस सौ पचास रुपये। अब क्या बोल रहे हैं ये, अब ये बोल रहे हैं कि एक सौ बीस रुपये उसमें से पिछले साल के थे, कितने थे, एक सौ बीस रुपये जो थे वो भी पिछले साल के थे, तो हम इसको एक सौ बीस को भी हम जो है इसमें से घटा देंगे। तो ये जीरो का जीरो, इसमें से तीन गए, इसमें से एक गया, पाँच और ये आ गया, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा पैंतीस सौ तीस रुपये। क्योंकि वो भी जो एक सौ बीस रुपये, ये एक सौ बीस रुपये मैंने जो लास्ट में घटाए हैं, आपको लग रहा होगा एक सौ बीस रुपये क्यों घटाए, तो देखिए ये भी देनदार किसके साल के हैं, पिछले साल के बचे हुए हैं, तो इस साल हमने इनका पेमेंट करा होगा, तो क्या वाकई में इस साल के थे, क्योंकि ये तो ओपनिंग बैलेंस है, ओपनिंग बैलेंस मतलब एक जनवरी को अदत्त लेनदारों का शेष एक सौ बीस रुपये था, तो क्या इस साल से रिलेटेड थे क्या ये एक सौ बीस रुपये, ये तो पिछले साल से रिलेटेड थे, तो हमें तो क्या लेना चाहिए इस साल में जो हमने करा है वह, तो इसलिए हमने एक सौ बीस को भी घटा दिया। तो जैसे एक सौ बीस को घटाया तो हमारा आंसर क्या आया पैंतीस सौ तीस रुपये। तो पैंतीस सौ तीस रुपये का मतलब क्या हुआ कि हमारे इस साल में कितना स्टेशनरी पर व्यय हुआ है, तो वो क्या हुआ है पैंतीस सौ तीस रुपये। तो बस हमारा आंसर आ जाएगा पैंतीस सौ तीस रुपये, ठीक है।
तो ये हमारा आंसर आ गया है, ठीक है। चलिए बात करते हैं फटाफट से अगले क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन कहाँ गया है, अगला क्वेश्चन हम बात कर रहे थे क्वेश्चन नंबर अड़तीस पर, बात कर ली थी हमने क्वेश्चन नंबर अड़तीस पर, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उनचालीस पर फटाफट से। उपर्युक्त प्रश्न अड़तीस को ही ये आधार बना रहे हैं कि अड़तीस नंबर के क्वेश्चन से ही प्राप्ति भुगतान खाते में प्रविष्टि की राशि बताइए। अब देखिए प्राप्ति भुगतान खाते का तो मतलब ही क्या हुआ कि जो हमें प्राप्तियां हुई है और जो हमने भुगतान किया है उसी को सॉल्व कर लें, ठीक है। तो बस हमें क्या देखना है, हमें ये देखना है कि वर्ष में हमने वास्तव में कितना भुगतान किया था। तो बस हम यहाँ जाके देख लेंगे कि वर्ष में हमने कितना भुगतान किया था। तो देखिए वर्ष में, वर्ष में क्रय, एक मिनट रुकिए मैं सबको हटा दूं फिर आपको दिखेगा। चलिए एक मिनट, हाँ देखिए क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन आपके सामने पूरा वापस से। चलिए तो देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन कि एक जनवरी को शेष क्या ये हम लेंगे, शेष का कोई मतलब नहीं, ये अदत्त देनदारों का शेष था ये लेंगे क्या, नहीं लेंगे, और ये अंतिम शेष था लेंगे क्या, नहीं लेंगे। हम क्या लेंगे, वर्ष में क्रय कितना किया गया, चौंतीस सौ पचास रुपए का। वर्ष में क्रय मतलब क्या हुआ होगा, इसके लिए हमने पेमेंट करा है। वर्ष में क्रय कुछ नहीं बोला तो हम ये मानेंगे कि इसको हमने परचेस करा होगा कैश में। तो बस चौंतीस सौ पचास रुपये, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, चौंतीस सौ पचास रुपये। वास्तविक आधार पे जो हमने क्रय करा है उसको ले लेते हैं, प्राप्ति भुगतान खाते में जो पेमेंट करा है या प्राप्तियां हुई है तो कितना आ जाएगा, चौंतीस सौ पचास रुपये इसका आंसर आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चालीस पर बात करते हैं। निम्नलिखित से आय व्यय खाते में प्रविष्ट राशि होगी। अब ये क्या बोल रहे हैं कि कितनी राशि जो है आप काय में दिखा देंगे, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में बता देंगे। स्टेशनरी का प्रारंभिक शेष एवं अंतिम शेष दे रखा है बारह सौ रुपये और दो सौ रुपये। वर्ष में चुकाई गई राशि कितना है, तिरालीस सौ रुपये, और प्रारंभिक व अंतिम शेष दे रखा है स्टेशनरी के लेनदारों का वो कितना दे रखा है, आठ सौ रुपये और पाँच सौ बीस रुपये। तो आपको ये बताना है कि इसका जो होगा आय व्यय खाते में कितना बैलेंस हम लेंगे, वो लेंगे अट्ठावन सौ चालीस रुपये, बावन सौ चालीस रुपये, पैंतालीस सौ बीस रुपये या पाँच हजार चालीस रुपये। देखिए मैंने बहुत सारे आज आपको क्वेश्चन सॉल्व करवाए हैं, तो ये क्वेश्चन मैं आपको काहे में दूंगा होमवर्क में, ये क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लीजिएगा। कल जब हम क्लास चालू करेंगे तो इस क्वेश्चन को मैं सॉल्व के साथ ये क्लास को चालू करूंगा, ठीक है। आपको तो आपको पता लग जाएगा कि क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। देखिए आपको समझ में आ गया होगा, अगर आपको कुछ दिक्कत आया हो, डाउट आया हो तो आप हमें क्या कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। और अगर आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो देखिए ये नंबर है, इस पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं।